हेलो दोस्तों, आप सबका मेरे चैनल पर स्वागत है। आज हम बनाते हैं कच्चे केले की पकौड़ी। तो आइए देखते हैं कैसे बनाते हैं। ये मैंने कच्चे केले लिए हैं, इनको धुल के साफ़ कर लिया है। इनको छील लेते हैं, छील के इनको चाकू से छील के इनका जो टाइट छिलका सारा निकाल देना है। ये मैंने छील के तैयार कर लिए सारों को। ये तीन मैंने प्याज लिए। आप चाहें तो प्याज छोड़ सकते हैं, अगर आपको नहीं खानी है केवल केले की बना सकते हैं, मगर मैं इसमें प्याज डाल रही हूँ और इनको पतला पतला काट लेते हैं सभी को, केले को भी और प्याज को भी। तो इनको काट के तैयार कर लेते हैं, फिर इसमें बाकी सामान डालते हैं। ये मैंने केले काट लिए हैं, इसमें प्याज भी काट देती हूँ। इनको भी पतली पतली काट लेना है, क्योंकि केले पकौड़ी में जल्दी गल जाते हैं तो प्याज भी जल्दी गलनी चाहिए। ये मैंने केले और प्याज दोनों काट के तैयार कर लिए हैं। अब इसमें इस चम्मच से, बड़ी चम्मच है ये, इससे मैं बेसन डालती हूँ। इसमें पाँच चम्मच में बेसन डाल लूँगी। ये बड़ी चम्मच है, ये मैंने पाँच चम्मच इसमें बेसन डाल लिया है। और इसको इसमें नमक स्वाद के अनुसार डाल देते हैं। ये नमक डाल दिया मैंने, ये लाल मिर्च पाउडर डाल दिया है आधी चम्मच, और इसमें आधी चम्मच हम हल्दी पाउडर डाल देंगे। और इसमें थोड़ा गरम मसाला और धनिया पाउडर डाल देंगे। एक चम्मच धनिया पाउडर डाल दिया। ये कश्मीरी लाल मिर्च है, एक चम्मच ये डाल दी मैंने। और इनको अच्छे से मिलाते हुए इसमें हम थोड़ा थोड़ा पानी डालते रहेंगे और इसको हम चलाते रहेंगे। ज़्यादा पतला नहीं करना है इसको, थोड़ा थोड़ा इसीलिए पानी डालेंगे और चम्मच से चलाते रहेंगे। इस तरह का इसको बना के तैयार करना है, इससे पतला नहीं करना। बेसन इतना ही डालना इसमें। और ये मैंने चटनी के लिए लिया है सामान, ये धनिया लिया है, ये चार पांच हरी मिर्च है, अदरक है, टमाटर है, थोड़ी सी प्याज लिया है। इसको हम सबको मिक्सी में डाल के चटनी बना लेते हैं। मिर्च को काट लेंगे, इसमें काट के डाल देते हैं। धनिए को भी मैंने मोटा मोटा काट लिया है साफ़ करके। ये नमक डाल लेते हैं थोड़ा सा इसमें, ये कटा हुआ धनिया डाल लेते हैं। काट के चटनी तैयार है ये हमारी पीस के। इसको निकाल लेते हैं जार में से।
ये हरे धनिया की चटनी के साथ बना रही हूँ। चाहे तो आप इसे सॉस के साथ भी खा सकते हैं, मगर सॉस कम खाते हैं हम, इसलिए मैंने चटनी बनाई है। ये हरी चटनी बन के तैयार है। ये मैंने कढ़ाई रख दी गैस पे, तेल गर्म हो चुका है। अब इसमें हम थोड़ा थोड़ा इसमें से केले के पीस लेते रहेंगे और डालते रहेंगे। ये सारे जितना इसमें थोड़े तेल में आ जाए उतना उतना हम डालते रहेंगे और इसको धीरे से पलटते हुए सभी को हम तल लेंगे। ये जल्दी बन जाती हैं, इन गलने में टाइम नहीं लगता है। आलू की पकौड़ी से भी जल्दी गल जाती हैं। इनको पलटते रहेंगे धीरे धीरे, नहीं तो एक तरफ से कच्ची रह जाएँगी और एक तरफ से ज़्यादा हो जाएँगी, पक जाएँगे। ये हो चुकी हैं, पक चुकी हैं, इनको हम प्लेट में निकाल लेते हैं। ऐसे ही हम सारी पकौड़ियों को तल के तैयार कर लेंगे। ये पकौड़ी तल चुकी है और इस पर हम थोड़ा चाट मसाला डाल देते हैं। ये चाट मसाला डाल दिया मैंने। ये पकौड़ी तैयार हैं। इनको सॉस के साथ, हरी चटनी के साथ, लाल मिर्च की चटनी के साथ, चाय के साथ, किसी के साथ खा सकते हैं। अगर आपको मेरी बनाई वीडियो पसंद आई हो, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट करें। Thank you.